आज हम बनाएंगे त्योहारों के लिए टेस्टी सी मिठाई। तो इस मिठाई को आज हम Bina Gas jalaye और घर के ही सामान से बनाकर तैयार करेंगे। घर में ही मिलने वाले सामानों से मिठाई बनकर तैयार हो जाती है और बनाने में बहुत ही आसान है। तो चलिए बनाते हैं इस टेस्टी सी मिठाई को। तो इस मिठाई को बनाने के लिए यहाँ पर हम सबसे पहले लेंगे एक मिक्सर जार और इसमें डालेंगे हम आधा कटोरी चीनी। तो यहाँ पर मेजरमेंट के लिए आप कोई भी एक कप या कटोरी को सेट कर लें और उसके बाद यहाँ पर सारा मेजरमेंट आप उसी से ले सकते हैं। तो यहाँ पर चीनी को आपको बारीक पीस लेना है क्योंकि आज हमने यहाँ पर कोई चाशनी बनाकर तैयार नहीं की है। इस रेसिपी को हमने आज Bina Gas jalaye बनाया है, तो इसके लिए आपको चीनी को बहुत ही अच्छे से बारीक पीसना है और उसके बाद यहाँ पर एक बाउल में इसे छन्नी से अच्छे से छान लेंगे। तो यहाँ पर मैंने चीनी को अच्छे से छान लिया और आप देख सकते हैं कि इसमें कोई भी चीनी का मोटा पार्ट नहीं है, क्योंकि चीनी अच्छे से पिस चुकी है और थोड़ा सा यहाँ पर चीनी के दो चार दाने बचे तो उसे हम फिर से मिक्सर जार में डाल लेंगे। और यहाँ पर आप मिक्सर जार में हम फिर से लेंगे कुछ काजू। तो यहाँ पर मैंने आठ से दस काजू ले लिए। आप यहाँ पर कोई भी ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं, आप अपनी पसंद से इसमें और भी ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं। और इसके बाद यहाँ पर हम दो इलायची को छिलकर डालेंगे और इसे हमें अच्छे से बारीक पीस लेना है। तो यहाँ पर इसे भी हमें अच्छे से पीसना है और इसे भी हम छन्नी से छान लेंगे, जिससे कि जो हमारी मिठाई है उसका टेक्सचर बहुत ही बढ़िया आए। इसे भी हमें उसी बाउल में छान लेना है जिसमें हमने चीनी को छाना है, तो इसे हमें अच्छे से छान लेना है। यहाँ पर काजू को आप अच्छे से पीसने के लिए मिक्सी को आपको रोक रोक के चलाना है, जिससे कि जो काजू है इसमें से ऑयल रिलीज़ ना हो। इसके लिए आप काजू को एक से दो घंटे के लिए फ्रीज़ में रख सकते हैं और उसके बाद इसे मिक्सी में अच्छे से पीस लें, जिससे कि जो काजू है उसमें से ऑयल रिलीज़ नहीं होगा। यहाँ पर काजू को मैंने अच्छे से छान लिया है और इसमें थोड़ा सा जो काजू है वो बच गया है, तो इसे हम फिर से मिक्सर जार में डाल लेंगे और इसमें डालेंगे हम फिर से यहाँ पर एक कटोरी नारियल का बुरादा। तो मैंने यहाँ पर लिया है ये एक कटोरी नारियल का बुरादा, तो इसे भी हम डाल देंगे मिक्सर जार में। साथ ही इसमें डालेंगे हम एक चौथाई कटोरी मिल्क पाउडर। तो मिल्क पाउडर डालने से मिठाई में बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है और साथ ही मिल्क पाउडर सभी जगहों पर आसानी से मिल जाता है। अगर आपके पास मिल्क पाउडर नहीं है तो आप मिल्क पाउडर को स्किप भी कर सकते हैं। और यहाँ पर इसे भी अच्छे से बारीक पीस कर इसे भी हम उसी बाउल में निकाल लेंगे। सभी चीज़ों को हमें एक ही बाउल में निकाल लेना है और आपको इस बात का ध्यान देना है कि यहाँ पर सभी चीज़ों को आपको अलग-अलग कर कर पीसना है, क्योंकि अगर आप एक साथ सभी को पीस देंगे तो यहाँ पर कोई चीज़ें जो है वो अच्छे से पिस जाएगी और कुछ चीज़ें जो अच्छे से पिस नहीं पाएगी और हमारा जो मिठाई है उसका जो टेक्सचर है वो ख़राब हो जाएगा। तो यहाँ पर सभी चीज़ों को अच्छे से मिलाना है और उसके बाद यहाँ पर हम डालेंगे दूध की मलाई। तो यहाँ पर हम थोड़ी थोड़ी कर कर दूध की मलाई डालेंगे और उसके बाद इसका एक सॉफ्ट सा डो लगाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मलाई आपको थोड़ा थोड़ा कर कर डालनी है और, और मिश्रण को अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो आप यहाँ पर चाहें तो दूध की मलाई की जगह पर दूध का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने सिर्फ दो चम्मच मलाई डाली है और जो मिश्रण है वो अच्छे से इकट्ठा होने लगा है, तो इसे आपको पहले चेक कर लेना है और उसके बाद इसके छोटे-छोटे हम laddu बना लेंगे। अगर आप इसे laddu नहीं बनाना चाहते तो आप इसमें थोड़ा सी मलाई और डाल लें और इसे आप बर्फ़ी की शेप में भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने सभी लड्डुओं को बनाकर तैयार कर लिया है और लीजिए तैयार हो गई हमारी बहुत ही टेस्टी और बहुत ही आसान तरीके से बनने वाली ये मिठाई। तो इस मिठाई को आप बहुत ही आसानी से बनाकर तैयार कर सकते हैं।
अब यहाँ पर मिठाई को थोड़ा सजा लेते हैं, जिससे कि मिठाई खाने के साथ साथ दिखने में भी सुंदर लगे। तो आप अपनी पसंद के किसी भी ड्राई फ्रूट से इसे गार्निश कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर केसर के धागों को गर्म पानी में भिगो लिया था और उससे मैंने इसे गार्निश किया है। तो आप देख सकते हैं कि मिठाई कितनी सुंदर लग रही है और कितनी बढ़िया मिठाई बनकर तैयार हुई है। तो बस लीजिए, तैयार है हमारी ये इंस्टेंट मिठाई। तो इस मिठाई को आप बहुत ही कम समय में जल्दी से बनाकर तैयार कर सकते हैं और मिठाई खाने में भी बहुत टेस्टी है। तो आप देख सकते हैं कि मिठाई कितनी बढ़िया बनी है और मैं इसे आपको तोड़कर दिखाती हूँ कि मिठाई देखने के साथ साथ कितनी सॉफ्ट मिठाई हमारी बनकर तैयार हुई है। तो आप देख सकते हैं कि laddu कितने आसानी से टूट रहा है और कितनी सॉफ्ट हमारी मिठाई बनकर तैयार हुई है। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।